Hello students, welcome to today's class. So today we are going to cover all the remaining topics of chapter 7 that is Python fundamental. और ये इस चैप्टर का पार्ट थर्ड है। इससे पहले हम पार्ट वन और पार्ट टू को डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने पार्ट वन और पार्ट टू को नहीं देखा है तो आप लोग देख लेना। उन वीडियोज़ के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप लोग चेक कर लेना। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट और डिस्कस करते हैं आगे के टॉपिक्स को। तो लास्ट वीडियो में हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा Block एंड Indentation. तो Block एंड Indentation क्या होता है, चलिए डिस्कस कर लेते हैं इसको। तो कई बार प्रोग्राम में ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट जो होते हैं वो आपके किसी और स्टेटमेंट या फिर फंक्शन का पार्ट हो सकते हैं। तो ऐसे जो ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट होते हैं उन्हें बोलते हैं हम Block या फिर कोड Block, या कोड Block की जगह Block ऑफ कोड भी बोल सकते हैं। तो Python जो है Block को क्रिएट करने के लिए यूज़ करता है Indentation को, और जितने भी स्टेटमेंट्स सेम Indentation में होंगे वो आपके सेम Block का पार्ट हो जाएंगे। ओके, तो इसको एग्जाम्पल की हेल्प से समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे, देखिए इस एग्जाम्पल को ध्यान से, इसमें देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पे दो Variable लिए हैं मैंने, ए एंड बी, ठीक है। ए की वैल्यू टेन है, बी की वैल्यू ट्वेंटी है, और यहाँ पे कंडीशन लगा रखी है if A greater than B, फिर कॉलन लगाया। तो जैसे ये कॉलन लगाया है इसके बाद में देखिए Block क्रिएट हो गया है, और उसके बाद में देखिए यहाँ से ना करके आपका यहाँ से आया, मतलब एक टैब का स्पेस छोड़ के यहाँ से लिखा गया है ये। इसी तरीके से ये भी सेम Indentation पे है, तो ये भी पार्ट हो जाएगा इस Block का। मतलब क्या है, ये पूरा का पूरा एक Block हो गया। ओके, इसके बाद यहाँ पे बैक स्पेस को प्रेस किया गया है तो इस Block से बाहर आ गए हैं, एंड फिर यहाँ पे एल्स लिख के कॉलन लगाया गया है तो नेक्स्ट Block आपका स्टार्ट हो गया है। और ये जो दोनों स्टेटमेंट है ये सेम Indentation पे है, तो ये पार्ट हो जाएंगे इस Block का। ओके, तो I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा Block और Indentation क्या होते हैं। अगर ऐसे कोई कन्फ्यूजन रह जा रहा है तो मैं इसको प्रोग्राम में दिखा देता हूँ। देखिए देखिए यहाँ पे लिखता हूँ ए इक्वल टेन एंड लिखता हूँ बी इक्वल ट्वेंटी, ठीक है। फिर यहाँ लगा देता हूँ if A greater than B और यहाँ पे कॉलन लगाया, और जैसे यहाँ पे मैं एंटर करूँगा देखिए वन टाइप का स्पेस आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो स्पेस आ रहा है इसी को बोलते हैं हम Indentation. सपोज कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ print A is greater than B, ये लिख दिया मैंने, ठीक है। और अब मैं एंटर करता हूँ तो देखिए ये आपका जो कर्सर है वो वहीं पे आ रहा है, मतलब ये सेम Indentation के अंदर है अभी, मतलब इस वाले Block का ही पार्ट है। अगर मुझे इस Block से बाहर जाना है तो मैं बैक स्पेस प्रेस कर दूंगा और यहाँ पे मैं सपोज लिख देता हूँ एल्स, ठीक है, और यहाँ पे कॉलन लगा दिया तो एक Block यहाँ पे स्टार्ट हो गया, और एंटर करूँगा तो देखिए फिर स्पेस आ गया है, तो यहाँ पे भी Indentation सेट हो गया है। अगर आप यहाँ पे बैक स्पेस को प्रेस कर देते हैं तो आप इस Block से बाहर चले जाएंगे, फिर Python जो है वो रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएगा कि आपका जो कोड है वो इस Block का पार्ट है। सपोज कि यहाँ मैं लिख देता हूँ print B is greater than A, ये लिख दिया, ठीक है। तो ऐसे केस में जो है Python रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएगा इस वाले पार्ट को, इसे वो एल्स पार्ट से बाहर बताएगा, इस Block से बाहर बताएगा, क्योंकि यहाँ पे हमने Indentation को हटा दिया है। तो इसीलिए Python में Indentation बहुत ज़रूरी होता है। जब भी आप इस तरीके का कोड लिखें तो आपको Indentation का ध्यान रखना है। ओके, और आप लोग इन चीज़ों से कंफ्यूज मत हो जाना जो कि if else लिख रहा हूँ, इन चीज़ों को आने वाले चैप्टर्स में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये आगे की चीज़ें हैं, बस मैंने यहाँ पर आपको Indentation एंड Block को समझाने के लिए इसको यूज़ किया है। ओके, तो I hope आप लोगों का Block एंड Indentation का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं Variable और उसके Assignment की। So variable is a name which is use to refer memory location. तो Variable क्या है, सिंपली एक मेमोरी लोकेशन का नेम होता है जहाँ पे कि आप कोई वैल्यू स्टोर कर सकते हैं और जब भी बाद में आपको प्रोग्राम में उसकी रिक्वायरमेंट हो तो आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि आप एग्जाम्पल में यहाँ देखिए, तो मैंने यहाँ पे लिखा है A equal ten and name equal Rahul. तो ए एंड नेम ये दोनों जो है Variable हैं, ठीक है। तो Variable में क्या होगा, इन दोनों के अंदर जो है वैल्यू स्टोर हो जाएंगी। ए के अंदर स्टोर होगी टेन और नेम के अंदर स्टोर होगा राहुल, ठीक है। तो बाद में अगर मैं प्रोग्राम में कहीं पे भी ए लिखता हूँ तो उसकी वैल्यू टेन आ जाएगी और कहीं पे भी नेम लिखता हूँ तो उसकी वैल्यू राहुल आ जाएगी, ठीक है। ये क्या हो गई, वैल्यू इसकी फिक्स हो गई है। जब भी हम प्रोग्राम में इनको एक्सेस करेंगे तो इनकी वैल्यू आपकी वो आ जाएंगी। आप चाहो तो बाद में वैल्यू को चेंज कर सकते हो, लेकिन इस तरीके से वैल्यू उसके अंदर स्टोर हो जाती है, मेमोरी लोकेशन बन जाती है कंप्यूटर के अंदर जहाँ पे कि वैल्यू स्टोर हो जाती है। और जब भी आपको प्रोग्राम में एक्सेस करने की रिक्वायरमेंट होती है बस आप Variable का नेम लिख देते हो, ओके। और Variable जो है वो एक तरीके के आइडेंटिफायर होते हैं क्योंकि आइडेंटिफिकेशन दे रहे हैं आपके इन वैल्यूज़ को, ओके। तो इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझा देता हूँ मैं आपको। देखिए यहाँ पे इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ Variable ए इक्वल टेन, ठीक है। और इसके बाद लिखता हूँ b equal twenty and c equal कर देता हूँ ए प्लस बी, ठीक है। अब इन Variable की जो वैल्यू है अभी के लिए ये फिक्स हो गई है, ठीक है। तो जब भी मैं एक्सेस करूंगा इन Variables को तो ये वैल्यू प्रिंट हो जाएंगी। देखिए मैं सपोज यहाँ प्रिंट करता हूँ सी को, प्रिंट सी, ठीक है। तो सी की वैल्यू क्या हो गई है थर्टी, तो थर्टी प्रिंट हो जाएगी। देखिए मैं चला के दिखाता हूँ इसको, देखिए यहाँ Output थर्टी आ गया है, ओके। तो इस तरीके से जो Variable हमारे मेमोरी लोकेशन का नेम है, जब भी हम इनको एक्सेस करते हैं तो जो भी इनके पास में वैल्यू होती है उसको ये रिटर्न कर देते हैं, ओके। तो I hope आप लोगों को Variable का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं L value and R value की। तो L value and R value क्या होती हैं, देखिए। तो एल वैल्यू का मतलब है expression that come to the L H S. L H S का मतलब होता है left hand side of an assignment. तो एल वैल्यू उस एक्सप्रेशन को बोलते हैं जो कि आपके Assignment के लेफ्ट साइड में रहता है, ठीक है। जो Assignment ऑपरेटर होता है, Assignment ऑपरेटर ये होता है, इक्वल का साइन को बोलते हैं हम Assignment ऑपरेटर। तो इसके जो लेफ्ट साइड में एक्सप्रेशन रहता है उसको बोलते हैं हम एल वैल्यू, ठीक है। एंड आर वैल्यू क्या होती है, देखिए, expression that can come on the R H S. R H S का मतलब है right hand side of an assignment. तो आर वैल्यू आपके उस एक्सप्रेशन को बोलते हैं जो कि Assignment के राइट साइड में रहता है, ओके। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में आप इन वैल्यूज़ को इस तरीके से तो लिख सकते हैं, ए इक्वल ट्वेंटी और बी इक्वल टेन। तो ये जो है आपकी एल वैल्यूज़ हैं और ये जो है आपकी आर वैल्यूज़ हैं। तो आप इसको इस तरीके से तो लिख सकते हो, लेकिन आप इस तरीके से नहीं लिख सकते। देखिए यहाँ पे twenty equal A ten equal B, इस तरीके से आप नहीं लिख सकते और ना ही आप इस तरीके से लिख सकते हैं A into A equal B. तो इसकी वैल्यू जो होगी वो कहाँ असाइन होगी ये कुछ पता ही नहीं चल रहा है, ठीक है। तो ये जो बी है वो इस साइड में रहेगा, तब आप इसको असाइन कर सकते हैं। तो ये जो राइट साइड की वैल्यू होती है इन्हें बोलते हैं हम आर वैल्यू, और जो लेफ्ट साइड के अल्फ़ाबेट हैं इनको बोलते हैं हम एल वैल्यू, ठीक है। इसको और क्लियरली समझ लेते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे कोई भी लिटरल या फिर एक्सप्रेशन जो वैल्यू को इवेल्यूट कर रहा है वो आपका एल एच एस में नहीं हो सकता, मतलब लेफ्ट हैंड साइड में नहीं हो सकता Assignment के। जो Assignment है हमारा इसके लेफ्ट साइड में नहीं हो सकता, यहाँ पे नहीं हो सकती कोई भी वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू नहीं हो सकती इस साइड में। बट जो हमारे Variable नेम्स होते हैं वो लेफ्ट साइड में हो सकते हैं Assignment के, ठीक है, जो Variable के नेम है वो हमारे लेफ्ट साइड में रहते हैं। ओके, और एक चीज़ यहाँ पे और समझ लीजिए, जो Lvalues होती हैं वो हमारी लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों में ही आ सकती हैं। Lvalues का मतलब है इन Variable से, ये जो Variable है वो हमारे दोनों ही साइड में आ सकते हैं। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो सी इक्वल ए। तो ए देखिए यहाँ पे एल वैल्यू है जो कि हमारी राइट हैंड साइड में आई है Assignment के। ओके, तो इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। तो जो एल वैल्यू होती है वो हमारी राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों में ही हो सकती हैं। ओके, तो यही कॉन्सेप्ट था Lvalues and R value का। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं मल्टीपल Assignment की। तो मल्टीपल Assignment का मतलब है एक टाइम में कई सारे Variable में वैल्यू को पास कर देना, एक बार में कई सारी वैल्यू को कई सारे Variable में असाइन कर देना, उसी को बोलते हैं हम मल्टीपल Assignment. तो पहला इसमें होता है assigning same value to multiple variable. मतलब क्या है, एक वैल्यू को बहुत सारे Variable में स्टोर करना है एक बार में, तो कैसे करेंगे उसको देख लेते हैं। So you can assign same value to multiple variable in a single statement. तो एक सिंगल स्टेटमेंट में आप एक ही वैल्यू को कई सारे Variable में स्टोर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, ये देखिए ए है, बी है एंड सी है, और इसके बाद में हमने लिखा है टेन और सबके बीच में इक्वल लगा दिया है। तो इस तरीके से हमारी जो टेन वैल्यू है वो तीनों Variable में असाइन हो जाएगी, ए में भी पहुंच जाएगी, बी में भी पहुंच जाएगी, सी में भी पहुंच जाएगी, ठीक है। और ये जो इक्वल है इसका ध्यान रखिए, इक्वल जो ऑपरेटर होता है हमारा, इसको यूज करते हैं हम Assignment के लिए। नॉर्मल Variable में भी हम इस तरीके से कर रहे थे, देखिए इक्वल टेन, तो यहाँ पे जो क्या हो रहा है हमारा इक्वल है वो as a assignment operator work कर रहा है। तो इक्वल का जो साइन है वो हमारा Assignment ऑपरेटर होता है जो कि वैल्यू को असाइन करता है Variable में। ओके, अब बात करते हैं सेकंड टाइप की, जिसमें कि आप मल्टीपल Variable में मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे you can assign multiple values to multiple variable in a single statement. तो स्टेटमेंट देख लेते हैं किस तरीके से लिखेंगे। यहाँ पे देखिए आप ए लिखा है, बी लिखा है एंड सी लिखा है, और तीनों के बीच में कॉमा लगा दिया है। उसके बाद में कॉमा लगा के वैल्यू पास कर दी है और बीच में इक्वल का साइन लगा हुआ है। तो इसका मतलब क्या है, ये तीनों वैल्यू जो है तीनों Variable में स्टोर हो जाएंगी। कैसे होंगी, जो पहली वाली वैल्यू होगी वो जाएगी ए में, सेकंड वैल्यू जो होगी वो जाएगी बी में, और जो थर्ड वैल्यू होगी वो जाएगी सी में। तो इसी तरीके से आप कितने भी Variable में कितनी भी लंबी लिस्ट को पास कर सकते हैं, वो उसी ऑर्डर के अकॉर्डिंग जाएगी। जो पहली होगी वो पहले Variable में जाएगी, जो सेकंड होगी वो सेकंड Variable में जाएगी। इस तरीके से स्टोर होती चली जाएगी। ओके, और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, Python में जो Variable है वो तब तक क्रिएट नहीं होगा जब तक कि आप उसके अंदर कोई वैल्यू असाइन नहीं करेंगे। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट लिख दिया है प्रिंट ए और उसके बाद में यहाँ पे Variable बनाया, उसके अंदर वैल्यू रखी है टेन। तो इस केस में आपका प्रोग्राम जो है वो आपको एरर देगा, क्योंकि जो Variable है वो हमने पहले एक्सेस कर लिया और वैल्यू जो है उसकी बाद में दी है। जब तक कि वैल्यू पास नहीं होगी तब तक हमारा Variable क्रिएट नहीं होगा। ओके, I hope आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो चलिए इसको थोड़ा प्रैक्टिकली समझा देता हूँ जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो देखिए यहाँ पे देखते हैं, पहले बात करते हैं कि एक वैल्यू को मल्टीपल Variable में स्टोर करना हो तो किस तरीके से करेंगे। तो मैं लिखता हूँ ए इक्वल लिखता हूँ बी, फिर लिखता हूँ इक्वल सी और यहाँ पे इक्वल लगा के कर देता हूँ टेन। ठीक है, तो अब मेरी टेन वैल्यू तीनों Variable में स्टोर हो गई है। मैं इसको एक्सेस करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखता हूँ Print ए एंड लिखता हूँ मैं Print बी एंड लिखता हूँ मैं Print सी। ठीक है, इसको सेव करता हूँ कंट्रोल एस से और अब इसको रन करता हूँ। तो जैसे रन करूँगा इसको, तीनों Variable जो हैं ए बी सी तीनों की वैल्यू टेन आएगी। देखिए मैं चलाता हूँ इसको, तो देखिए तीनों की वैल्यू टेन आई है यहाँ पे। ओके, अब बात करते हैं मल्टीपल वैल्यूज़ को मल्टीपल Variable में किस तरीके से स्टोर करेंगे। तो सपोज यहाँ पे लिख देता हूँ A comma B comma C comma D और इक्वल का साइन लगाता हूँ और फिर लिखता हूँ ten comma twenty comma thirty comma forty. ठीक है, और इसके बाद मैं इन वैल्यू को प्रिंट करता हूँ, print A print B print C print D. अब इसको सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस से एंड इसको रन करता हूँ। तो जैसे मैं रन करूँगा ये जो वैल्यू है आपकी इस ऑर्डर में स्टोर हो गई होंगी इन Variable में। ए की वैल्यू आएगी टेन, बी की वैल्यू आएगी ट्वेंटी, सी की आएगी थर्टी एंड डी की आएगी फोर्टी। देखिए मैं इसको चला के दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे हमारा आउटपुट आ गया है। ए की वैल्यू आ रही है टेन, बी की आ रही है ट्वेंटी, सी की आ रही है थर्टी एंड डी की आ रही है फोर्टी। ओके, तो इस तरीके से आप मल्टीपल वैल्यूज़ को मल्टीपल Variable में एक ही बार में असाइन कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को मल्टीपल Assignment का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो अब बात करते हैं Dynamic Typing की। तो Dynamic Typing क्या होती है देखिए, तो सपोज कि कोई Variable जो है वो किसी पर्टिकुलर टाइप की वैल्यू को पॉइंट कर रहा है और आप बाद में उसे चेंज कर देते हैं किसी और टाइप में, तो इसी को बोलते हैं हम Dynamic Typing. देखिए इसको एग्जाम्पल की हेल्प से समझिए। तो इस एग्जाम्पल में देखिए क्या कराया मैंने, यहाँ पे Variable लिया है जिसमें कि मैंने टेन स्टोर किया है, जो टेन है मेरा इंटीजर टाइप का है, और प्रिंट कर दिया ए को, तो जो टेन है वैल्यू वो प्रिंट हो जाएगी। ओके, इसके बाद में देखिए जो वैल्यू थी ए की टेन, उसको मॉडिफाई कर दिया है, यहाँ पे वैल्यू कर दी है हेलो, और ये वैल्यू जो है स्ट्रिंग टाइप की है। तो यहाँ पे वैल्यू चेंज कर दी गई है, पहले इंटीजर टाइप की थी और बाद में यहाँ पे स्ट्रिंग टाइप की कर दी है। तो जब आप ऐसा करते हैं तो इसी को बोलते हैं हम Dynamic Typing. ओके, तो जब भी आप Dynamic Typing करते हैं तो कुछ चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है। देखिए, तो जब भी आप Dynamic Typing करेंगे तो जो कोड लिखेंगे, मतलब जो स्टेटमेंट्स लिखेंगे वो आपके करेक्ट हों, मतलब जो उनका सिंटैक्स है वो आपका प्रॉपर होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में देखिए, ए इक्वल टेन है, मतलब ए की वैल्यू टेन हो गई, बी इक्वल फाइव है तो बी की वैल्यू फाइव हो गई, और सी इक्वल करा है ए डिवाइडेड बाय टू, तो टेन डिवाइड होगा टू से तो हो जाएगा फाइव, तो फाइव स्टोर हो जाएगा सी के अंदर, तो सी की वैल्यू हो जाएगी फाइव। अब यहाँ पे बी की वैल्यू को मॉडिफाई कर दिया गया है, तो बी की वैल्यू हो जाएगी हेलो, जो कि एक स्ट्रिंग है, पहले इंटीजर वैल्यू थी लेकिन अब यहाँ पे स्ट्रिंग वैल्यू हो गई है। तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कर सकते हैं इस तरीके से। इस वाले स्टेटमेंट में देखिए D equal B divide by two, तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको Python जनरेट करेगा एरर। क्यों करेगा जनरेट? क्योंकि बी की वैल्यू जो है हेलो है, स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू है, तो स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू को हम टू से डिवाइड नहीं कर सकते, स्ट्रिंग वैल्यू पे आप अर्थमेटिक परफॉर्म नहीं कर सकते, तो इसीलिए स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो जब भी आप Dynamic Typing कर रहे हैं इस चीज़ का ध्यान रखें, आप कन्वर्ट तो कर सकते हैं लेकिन इस तरीके से चीज़ों को नहीं कर सकते। ओके, तो इसको प्रैक्टिकली भी करके दिखा देता हूँ मैं आपको जल्दी से। देखिए Python सेल को ओपन कर लिया है मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे मैं करता हूँ ए इक्वल टेन, ठीक है, ये मैं सेल में चला रहा हूँ तो Output तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। देखिए टेन आ गया। अब मैं कर देता हूँ ए को मॉडिफाई, ए इक्वल कर देता हूँ हेलो, ठीक है, हेलो कर दिया मैंने। अब इसके बाद मैं इसको करता हूँ Print, Print ए, तो अब जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगी हमारी हेलो, ठीक है। देखिए हेलो आ रही है, ठीक है। तो वैल्यू जो है चेंज हो गई है ए की टेन से हेलो में। ओके, तो इसी को बोलते हैं हम Dynamic Typing. ओके, तो I hope आप लोगों को Dynamic Typing भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं सिंपल Input Output की। तो देखिए Python में यूजर से Input लेने के लिए एक फंक्शन होता है जो कि है Input Function. ओके, इस फंक्शन की हेल्प से आप यूजर से Input ले सकते हैं। तो इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। तो देखिए सिंटैक्स में क्या है, Variable नेम रहेगा पहले, फिर इक्वल का साइन रहेगा, फिर आप Input लिखेंगे और उसके बाद में जो भी मैसेज देना चाहते हैं यूजर को वो मैसेज दे सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए नेम एक Variable है, इक्वल का साइन लगाया, फिर Input लिखा है और यहाँ पे मैसेज दे दिया है what is your name. तो ये मैसेज डिस्प्ले होगा यूजर को और उसके अकॉर्डिंग वो समझ जाएगा कि मुझे यहाँ पे नेम को एंटर करना है। और Input Function के साथ में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो Input Function होता है हमारा वो आपको हमेशा रिटर्न करेगा स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू। मतलब क्या है, जो भी वैल्यू एंटर करेंगे आप Input Function की हेल्प से वो आपकी एज ए स्ट्रिंग ट्रीट होगी। ओके, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में देखिए मैं एंटर करवा रहा हूँ यूजर से एज, तो एज जो एंटर करेगा यूजर, सपोज उसने एंटर करा 18, तो ये 18 आप ये मत सोचिए कि न्यूमेरिकल वैल्यू है, ये न्यूमेरिकल वैल्यू ट्रीट नहीं होगी, ये एज ए स्ट्रिंग ही ट्रीट होगी। ओके, तो चलिए इसको भी प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ मैं आपको करके। तो देखिए यहाँ पे मैंने आईडीई को ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं कोड, सपोज कि यहाँ पे Variable लेता हूँ मैं नेम और इक्वल करके दे देता हूँ नेम, सपोज मैं दे देता हूँ अजय, ठीक है, ये नेम दे दिया मैंने। और अब मैं कर देता हूँ इसको Print नेम, ठीक है, इसको करता हूँ मैं कंट्रोल एस सेव और इसको रन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे नेम आ गया है अजय। ओके, अब ये तो बात हो गई कि हमने यहीं पे नेम को डिफाइन कर दिया था, जो भी नेम हमने एंटर करा था वो हमें Output में मिल गया है। लेकिन हम चाहते हैं यूजर से एंटर करवाना कि यूजर जो है एंटर करे अपने अकॉर्डिंग नेम। हम चाहते हैं एक प्रोग्राम है जो भी यूजर उसको यूज़ करे वो अपना नेम उसमें एंटर करे। हम यहाँ पे देना नहीं चाहते हैं क्योंकि हमें पता नहीं है कौन उसको यूज़ करने वाला है, जो यूजर होगा वो एंटर करेगा वहाँ पे नेम, ठीक है। तो इस काम को करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट होगी Input Function की। देखिए किस तरीके से करेंगे इसको यूज़। यहाँ पे मैं हटा देता हूँ इस नेम को और यहाँ पे कर देता हूँ मैं Input और यहाँ देता हूँ message enter your name. Control S से सेव करता हूँ इसको और इसको रन करता हूँ।
तो देखिए प्रोग्राम जैसे चला है तो आपसे बोल रहा है एंटर योर नेम, तो यहाँ पे जो यूज़र होगा वो अपना नेम एंटर कर देगा। सपोज यहाँ पे कर देता हूँ मैं विवेक, ठीक है। जैसे एंटर प्रेस करूँगा ये नेम मेरा Output में आ जाएगा। ये देखिए Output में आ गया है। और देखिए जो मैसेज यहाँ पे दिया था वो भी यहाँ पे डिस्प्ले हो गया हमारा। तो अगर आप यहाँ पे मैसेज नहीं देंगे तो यहाँ पे कुछ भी डिस्प्ले नहीं होगा और यूज़र कंफ्यूज हो जाएगा कि उसे क्या करना है। तो यहाँ पे इसीलिए मैसेज देते हैं जिससे कि यूज़र को पता चल पाए कि उसे करना क्या है, क्या चीज़ एंटर करनी है, ठीक है। वरना यहाँ पे ब्लैंक आता तो उसे पता ही नहीं चल पाता, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि जो input function होता है वो वैल्यू को एज अ स्ट्रिंग ही ट्रीट करता है। तो इसको यहाँ पे समझा देता हूँ। देखिए सपोज कि मैं एंटर करवाता हूँ एज इक्वल और मैं करता हूँ Input एंटर योर एज। अब मैं करता हूँ सेव और उससे पहले करा देता हूँ यहाँ पे प्रिंट एज, ठीक है। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ और अब मैं इसको करता हूँ रन। तो देखिए पहले नेम मांग रहा है, सपोज नेम कर देता हूँ यहाँ पे एंटर सचिन, ठीक है। एंटर करता हूँ तो देखिए एज मांग रहा है, सपोज एज कर देता हूँ मैं ट्वेंटी, ठीक है। एंटर करता हूँ तो पहले नेम आएगा और उसके बाद में एज आ जाएगी। देखिए सचिन ट्वेंटी ये आ गया हमारा, ठीक है। तो ये दोनों वैल्यू हैं सचिन एंड ट्वेंटी, दोनों ही स्ट्रिंग टाइप की हैं। देखिए इसको मैं समझाता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे दोनों ही Variable का टाइप दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट और इसके अंदर लिखता हूँ टाइप, ठीक है। टाइप एक function है जो आपको किसी भी Variable के टाइप को पता करने में हेल्प करता है। मतलब किसी भी Variable का पता करना हो कि इसके अंदर किस टाइप की वैल्यू है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं टाइप function को, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ टाइप, तो टाइप किसका पता करना है मुझे, नेम का करना है तो नेम लिख देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं प्रिंट वाली ब्रैकेट को क्लोज करता हूँ, ठीक है, क्लोज हो गई। इसके बाद अगेन लिख देता हूँ प्रिंट एंड लिखता हूँ टाइप और लिखता हूँ यहाँ पे एज, कि एज वाले Variable का भी टाइप मुझे पता करना है, ठीक है। इसको मैं सेव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं रन करता हूँ। तो यहाँ पे नेम एंटर कर देता हूँ सचिन, एज एंटर कर देता हूँ ट्वेंटी। तो देखिए दोनों का टाइप दिखा रहा है एस टी आर। देखिए यहाँ पे दोनों की वैल्यू प्रिंट हो रही है पहले, क्योंकि हमने दोनों को प्रिंट कर रखा है। उसके बाद में देखिए दोनों का टाइप दिखा रहा है, एस टी आर लिखा हुआ आ रहा है, एस टी आर का मतलब है स्ट्रिंग टाइप, ठीक है। तो दोनों का टाइप स्ट्रिंग है। अब देखिए इन स्टेटमेंट्स को मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है, पूरा का पूरा हटा देता हूँ मैं यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे लेता हूँ एक Variable, सपोज ले लिया ए, और इसमें करवाता हूँ यूजर से Input, मैं लिखता हूँ Input और यहाँ यूजर को मैसेज देता हूँ एंटर फर्स्ट नंबर, ठीक है। ये मैसेज दे दिया कि यूजर से मुझे फर्स्ट नंबर एंटर कराना है, वो कोई नंबर एंटर करेगा। फिर लेता हूँ बी Variable और यहाँ देता हूँ Input एंटर सेकंड नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड नंबर एंटर करेगा यूजर, ठीक है। और यहाँ पे कर दिया मैंने sum equal A plus B. अब मैं प्रिंट कर देता हूँ सम को, इसको सेव करता हूँ कंट्रोल एस से। अब मैं करता हूँ इस प्रोग्राम को रन। तो देखिए जैसे इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो यूजर के पास मैसेज आएगा एंटर फर्स्ट नंबर, तो वो फर्स्ट नंबर एंटर कर देगा। फिर मैसेज आएगा एंटर सेकंड नंबर, तो वो सेकंड नंबर एंटर कर देगा। और यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है सम ए प्लस बी, ठीक है। तो जो भी नंबर एंटर करेगा वो प्लस हो जाने चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जो भी नंबर यहाँ पे यूजर एंटर करेगा वो एज अ स्ट्रिंग ट्रीट होंगे। तो इसको मैं चला के दिखा देता हूँ आपको। देखिए देखिए फर्स्ट नंबर मांग रहा है तो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ सपोज कि मैं टेन, ठीक है। सेकंड नंबर मांग रहा है तो सपोज यहाँ एंटर कर देता हूँ थर्टी, ठीक है। अब मैं एंटर प्रेस करूँगा तो Output मेरा फोर्टी आना चाहिए, लेकिन फोर्टी नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा टेन थर्टी। देखिए आप, देखिए टेन थर्टी Output आया ये। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? तो ये ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो भी एंटर कर रहा है यूजर वो एज अ स्ट्रिंग जा रहा है, मतलब स्ट्रिंग की फॉर्म में जा रहा है। अगर सपोज कि फर्स्ट वाले Variable में उसने हेलो एंटर किया होता, ठीक है, हेलो एंटर किया होता उसने फर्स्ट वाले Variable में, और सेकंड Variable में उसने एंटर किया होता वर्ल्ड, ठीक है, इस तरीके से वर्ल्ड को एंटर करा होता उसने सेकंड Variable में, तो क्या Output आता है हेलो वर्ल्ड, ठीक है, हेलो आता फिर वर्ल्ड आता, इस तरीके से आता। तो यहाँ पे स्ट्रिंग को ज्वाइन कर रहा है, ना कि कोई अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है, यहाँ पे एडिशन नहीं हो रहा है। तो input function में ये होता है जब भी कोई आप वैल्यू एंटर करते हैं तो वो एज अ स्ट्रिंग ट्रीट होती है। ओके, तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया हो किस तरीके से प्रोग्राम में Input लेते हैं input function का यूज़ करके। ओके, अब बात करते हैं कि अगर हमें नंबर्स को रीड करना हो, मतलब जो प्रॉब्लम आ रही थी हमारे साथ में कि जब भी हम कोई नंबर रीड कर रहे थे तो वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जा रहा था, हम चाहते हैं कि वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट ना हो, जैसा हम उसको रीड कर रहे हैं वैसा ही वो हमारा Variable में स्टोर हो, तो उसको किस तरीके से करेंगे उसी को देखने वाले हैं हम। तो जैसा कि अभी हमने देखा था जो स्ट्रिंग वैल्यूज़ होती हैं उन पर हम कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, या हमें कोई न्यूमेरिक ऑपरेशन परफॉर्म करना होता है तो वो भी हम नहीं कर पाते हैं। तो हमें अर्थमेटिक या फिर न्यूमेरिक ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए रिक्वायरमेंट होती है इंटीजर या फिर फ्लोट टाइप की वैल्यूज़ की। ओके, तो इस काम को करने के लिए Python में दो फंक्शन होते हैं, इंट एंड फ्लोट। तो इनको input function के साथ में यूज़ करते हैं। तो input function से जो भी वैल्यू रिसीव होती है उसको ये कन्वर्ट कर देते हैं इंट या फिर फ्लोट टाइप में। ओके, तो इस काम को इस तरीके से करेंगे। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में पहला मेथड तो ये है कि यूजर से Input करा लीजिए, जैसे Input करा रहे थे वैसे Input करा लीजिए वैल्यू, ठीक है। उसके बाद में उस Variable की वैल्यू का टाइप चेंज कर दीजिए इंट फंक्शन की हेल्प से। इस तरीके से आप कर सकते हैं। जो वैल्यू आएगी यहाँ पे उसका टाइप चेंज हो जाएगा इंटीजर में इस तरीके से। ओके, और अब आप इस वैल्यू पर कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे एज प्लस वन कर दिया तो सपोज की एज एंटर करी उसने सिक्सटीन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगी अब आपकी सेवनटीन। जब प्रिंट करा जाएगा एज को तो यहाँ पे सेवनटीन हो जाएगी, मतलब प्लस हो जाएगा, ठीक है। सेवनटीन तभी होगा जब यहाँ पे उसका टाइप चेंज हो गया होगा इंटीजर में, अदरवाइज नहीं होगा। ओके, तो एक मेथड तो ये हो गया। अब बात करते हैं दूसरे मेथड की। तो ये ज़्यादा सिंपल है, मैं इसी को रिकमेंड करूँगा कि आप लोग इसी मेथड को यूज़ करें। इसमें क्या है, देखिए आप Variable को लिखेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे और जिस तरीके से Input ले रहे थे उस तरीके से Input रहेगा, लेकिन Input से पहले आप लगा देंगे इंट फंक्शन को, ठीक है। इंट फंक्शन की ब्रैकेट स्टार्ट हो जाएगी, उसके बाद Input लिखेंगे, फिर इसके बाद input function की ब्रैकेट स्टार्ट होगी और input function की ब्रैकेट क्लोज होगी और यहाँ पे एक ब्रैकेट और क्लोज होगी, एक ब्रैकेट रह गई है, ये ब्रैकेट और क्लोज होगी। इस तरीके से क्लोज हो जाएंगी पैरेंथेसिस। तो आपका ये स्टेटमेंट एक्सेप्ट करेगा इंटीजर टाइप की वैल्यू को। ओके, तो चलिए इसको भी प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ जल्दी से। देखिए यहाँ पे Variable लेता हूँ ए और इसमें Input करवाता हूँ यूजर से वैल्यू, Input एंटर एनी वैल्यू, ठीक है, वो एंटर करेगा वैल्यू। इसके बाद में इसका टाइप चेंज कर दूंगा मैं, यहाँ लिख दूंगा ए इक्वल इंट ए, ठीक है, तो इसका यहाँ पे टाइप चेंज हो जाएगा, ठीक है। और अब यहाँ पे कर देता हूँ कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म। सपोज मैं कर देता हूँ इस वैल्यू में two increment, a equal a plus two, मतलब क्या है, ए की जो भी वैल्यू हो उसमें टू प्लस हो जाए, ठीक है। अब मैं करता हूँ प्रिंट ए, ठीक है, इसको कंट्रोल एस से सेव करता हूँ और अब मैं इसको रन करता हूँ। तो देखिए हमारा प्रोग्राम चल गया है, ठीक है। तो यहाँ पे एंटर करता हूँ कोई भी वैल्यू, जो भी वैल्यू एंटर करूँगा उसमें प्लस टू हो जाएगा। देखिए सपोज मैं एंटर करता हूँ फिफ्टीन, ठीक है, तो इसमें प्लस हो जाएगा टू, तो आउटपुट आएगा हमारा सेवनटीन। क्यों आएगा? क्योंकि हमने यहाँ पे टाइप चेंज कर दिया है इंटीजर में, ठीक है। तो जो वैल्यू एंटर करी है हमने फिफ्टीन, उसमें टू प्लस हो जाएगा, तो ए की न्यू वैल्यू हो जाएगी सेवनटीन। देखिए मैं एंटर करता हूँ तो देखिए सेवनटीन हो गई है। ओके, अब बात करते हैं कि अगर आप इस तरीके से टाइप चेंज करना नहीं चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, देखिए तो इसके लिए सिंपली क्या करेंगे, इसको हटा देंगे और यहाँ पे कर देंगे हम इंट, इंट फंक्शन को अप्लाई कर देंगे, इसकी ब्रैकेट ओपन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। एंड इसके बाद में यहाँ पे लास्ट में एक पैरेंथेसिस और क्लोज होगी, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक Variable और ले लेता हूँ, सपोज बी, और यहाँ कर देता हूँ इंट इनपुट एंड यहाँ मैसेज देता हूँ एंटर एनी सेकंड वैल्यू। और अब यहाँ पे एक Variable ले लेता हूँ sum equal a plus b, और अब प्रिंट कर देता हूँ सम को। अब इसको कंट्रोल एस से सेव कर देता हूँ और अब इसको रन करता हूँ। तो देखिए प्रोग्राम चल गया है। तो यहाँ पे सपोज मैं एंटर कर देता हूँ ट्वेंटी और एंटर प्रेस करता हूँ, तो देखिए सेकंड वैल्यू बोल रहा है, मैं एंटर कर देता हूँ सपोज थर्टी, ठीक है। तो यहाँ पे अब जैसे ही एंटर करूँगा तो हमारा टोटल हो जाएगा ट्वेंटी एंड थर्टी का फिफ्टी आउटपुट आएगा, ठीक है। करता हूँ मैं एंटर, तो देखिए यहाँ पे आउटपुट फिफ्टी आ गया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये दोनों वैल्यू जो है इंटीजर फॉर्म में गई हैं। ओके, इससे पहले जो हम बिना इंट फंक्शन के इनपुट ले रहे थे तो वहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा था, वहाँ पे स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू जा रही थी। ओके, अब यहाँ पे एक चीज़ और समझ लीजिए, अगर आपको पॉइंट वाली वैल्यू एंटर करवानी है तो उसके लिए आपको लगाना होगा यहाँ पे फ्लोट फंक्शन, ठीक है। देखिए मैं करके दिखाता हूँ इसको। देखिए सपोज कि मैं इसी प्रोग्राम को पहले दोबारा चलाता हूँ, देखिए मैं इसको रन करता हूँ, देखिए प्रोग्राम चल गया है। तो यहाँ पे देखिए सपोज मैं एंटर करता हूँ टेन पॉइंट फाइव, तो जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा ये एरर जनरेट कर देगा। तो देखिए यहाँ पे इसने एरर जनरेट कर दिया है और एरर में आपको बता रहा है कि जो वैल्यू आप दे रहे हैं वो गलत वैल्यू दे रहे हैं, आप जो वैल्यू दे रहे हैं वो टेन पॉइंट फाइव दे रहे हैं और आपने फंक्शन जो लगाया है वो इंट लगाया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये एरर जनरेट कर रहा है। अब अगर आपको पॉइंट वाली वैल्यू स्टोर करनी है तो उसके लिए यूज़ करना होगा आपको फ्लोट फंक्शन। देखिए यहाँ पे लगा देता हूँ मैं फ्लोट फंक्शन, फ्लोट, ठीक है, और यहाँ पे भी लगा देता हूँ फ्लोट। अब मैं करता हूँ इसको सेव, रन करता हूँ इसको। अब मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे टेन एंड कर देता हूँ टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये इसको एक्सेप्ट कर लेगा और आउटपुट आपका पॉइंट में आएगा। देखिए ये देखिए 20.5। ओके, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया हो किस तरीके से नंबर्स को रीड करते हैं और किस तरीके से इंट एंड फ्लोट फंक्शन का यूज़ करके हम यूजर से इंटीजर एंड फ्लोट टाइप की वैल्यू को रिसीव कर सकते हैं। ओके, तो अब बात करते हैं Output की कि किस तरीके से Print function का यूज़ करके हम Output को जनरेट करते हैं। तो Output का आपको पता ही होगा, इसके लिए हम यूज़ करते हैं Print function को। ठीक है, Print function जो है वो हमारा यूज़ होता है किसी भी कमांड का Output डिस्प्ले करने के लिए। ओके, एंड Print function की हेल्प से आप कोई स्पेसिफिक मैसेज को भी डिस्प्ले कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में देखिए प्रिंट हेलो वर्ल्ड। तो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड जो है डबल कोट में है, तो ये ऐसे ही प्रिंट हो जाएगा स्क्रीन पे, Output आ जाएगा आपका हेलो वर्ल्ड। ओके, तो सिंपल है, Print function में अगर आपको स्ट्रिंग पास करेंगे तो वो ऐसी प्रिंट हो जाएगी, अगर आप कोई Variable पास करेंगे तो उस Variable की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, जो कि आप लोग देख ही रहे हैं इतनी देर से। अब बात कर लेते हैं Print function के फीचर्स की। तो क्या क्या फीचर्स हैं देखिए, it converts the message और an object into a string before writing it on the screen. तो Print function क्या करता है, जो भी चीज़ आप देते हैं Print function में, चाहे वो Variable हो चाहे वो आपकी स्ट्रिंग हो, उसको ये कन्वर्ट करता है स्ट्रिंग की फॉर्म में। कुछ भी दीजिए आप ऑब्जेक्ट, कुछ भी वैल्यू दीजिए, उसको ये कन्वर्ट करेगा स्ट्रिंग की फॉर्म में, जिससे कि वो Output डिस्प्ले हो पाए। ओके, नेक्स्ट फीचर है it can have multiple parameters. तो Print function में मल्टीपल पैरामीटर भी हो सकते हैं। ठीक है, एंड नेक्स्ट फीचर है it supports multiple escape sequences. तो Print function जो है बहुत सारे एस्केप सीक्वेंसेस को सपोर्ट करता है, जैसे कि बैकवर्ड स्लैश एन है, बैकवर्ड स्लैश टी है, या फिर कैरेज रिटर्न है, इनको ये सपोर्ट करता है। ओके, नेक्स्ट फीचर क्या है देखिए, it insert space between string items automatically because the default value of sep argument is space. The separator argument specify separator character. तो देखिए Print function जो है स्ट्रिंग के बीच में स्पेस को ऑटोमेटिक इंसर्ट कर देता है, क्योंकि सेपरेटर आर्गुमेंट की जो डिफॉल्ट वैल्यू होती है वो आपकी स्पेस होती है, तो इसीलिए ऑटोमेटिक स्पेस को असाइन कर देता है स्ट्रिंग के बीच में। ओके, तो ये जो सेपरेटर आर्गुमेंट होता है स्पेसिफाई करता है सेपरेटर करेक्टर को कि किस तरीके से आपकी जो स्ट्रिंग है वो सेपरेट होंगी। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में देखिए, देखिए इस वाले एग्जाम्पल में मैंने यहाँ पे लिखा है माई, ठीक है, फिर लिखा है नेम, फिर लिखा है इज, फिर लिखा है तेजपाल, फिर लिखा है मौर्य। ठीक है, तो ये अलग अलग स्ट्रिंग है। देखिए डबल कोट में रखा है, उसके बाद में कॉमा लगा दिया, फिर डबल कोट में रखा है, फिर कॉमा लगा दिया, और यहाँ पे देखिए बीच में कोई भी स्पेस मैंने नहीं दिया है। ठीक है, लेकिन Output में देखिए आप फिर भी यहाँ पे स्पेस आ रहा है। तो डिफॉल्ट वैल्यू जो होती है सेपरेटर आर्ग्यूमेंट की वो होती है स्पेस, इसीलिए यहाँ पे इसने ऑटोमेटिक स्पेस ले लिया। ओके, अब अगर आप चाहें इन स्पेसेस की जगह कोई और सेपरेटर देना तो वो आप दे सकते हैं। उसके लिए आपको सेपरेटर आर्गुमेंट में करेक्टर को स्पेसिफाई करना होगा। किस तरीके से करेंगे देखिए यहाँ पे एग्जांपल में, ये देखिए यहाँ पे इस स्टेटमेंट में यहाँ पे देखिए क्या करा है मैंने, सेपरेटर को डिफाइन कर दिया है कि जो मेरे वैल्यू सेपरेट हो वो यहाँ अंडर स्कोर से हो। ठीक है, तो देखिए Output में अंडर स्कोर आ रहा है, स्पेस नहीं आ रहा है, उसकी जगह अंडर स्कोर आ रहा है। तो इस तरीके से आप सेपरेटर को भी डिफाइन कर सकते हैं। ओके, तो इसको भी प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ आपको जल्दी से। देखिए यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट और मैं लिखता हूँ माय फिर कॉमा लगाता हूँ, फिर लिखता हूँ नेम डबल कोट में नेम, फिर कॉमा लगाता हूँ, फिर लिखता हूँ मैं यहाँ पे इज़, फिर यहाँ कॉमा लगाता हूँ, फिर लिखता हूँ तेजपाल, फिर कॉमा लगाता हूँ, फिर लिखता हूँ मौर्य। ठीक है, इसको कर देता हूँ सेव और मैं करता हूँ इसको रन। तो देखिए यहाँ पे स्पेस ऑटोमेटिक आ गया है। ओके, अब मैं करता हूँ सेपरेटर को डिफाइन, यहाँ पे दे देता हूँ सपोज कॉमा लगा के सेप इक्वल अंडर स्कोर। ठीक है, ये मैंने दे दिया। अब मैं इसको सेव करता हूँ और अब मैं इसको रन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे अंडर स्कोर आ गया है। ओके, तो आई होप आप लोगों को Print function के इतने फीचर समझ में आ गए होंगे। अब देख लेते हैं कुछ और फीचर्स को। तो नेक्स्ट फीचर में क्या है, देखिए Print function जो है लाइन के एंड में एक न्यू लाइन करेक्टर को ऐड कर देता है अपने आप, जब तक कि आपने खुद का एंड आर्ग्यूमेंट ना दिया हो। मतलब अगर आपने खुद का एंड आर्ग्यूमेंट नहीं दिया है तो Print function क्या करेगा, ऑटोमेटिक लाइन के एंड में न्यू लाइन करेक्टर को ऐड कर देता है। इसको एग्जाम्पल की हेल्प से समझिए। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे दो प्रिंट स्टेटमेंट दिए हैं, पहला ये है एंड सेकंड ये है। तो इसका जो आउटपुट आएगा वो अलग अलग लाइन में आएगा। देखिए इस तरीके से आउटपुट आएगा, हेलो welcome Python प्रोग्रामिंग, दोनों अलग अलग लाइन में आएगा आउटपुट। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे ही लाइन एंड हो रही है तो Print function क्या करेगा, यहाँ पे एक न्यू लाइन करेक्टर को ऐड कर देगा, जिससे क्या होगा न्यू लाइन इंसर्ट हो जाएगी। ठीक है, और यहाँ पे भी यही काम करेगा ये। ठीक है, तो यहाँ पे automatic new line character insert हो गया है। ओके, तो Print function जो है वो इस तरीके से तभी वर्क करता है जब आपने खुद का एंड आर्ग्यूमेंट डिफाइन नहीं किया हो, क्योंकि डिफॉल्ट जो एंड आर्ग्यूमेंट होता है वो आपका बैकवर्ड स्लैश एन होता है, तो इसीलिए यहाँ पे ऑटोमेटिक न्यू लाइन इंसर्ट हो जाती है। ओके, अब अगर आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं, आप बैकवर्ड स्लैश एन की जगह कुछ और करेक्टर दे सकते हैं, जो भी करेक्टर देंगे वो आपका डिस्प्ले हो जाएगा उन लाइन के बीच में। ठीक है, देखिए इसको एग्जाम्पल की हेल्प से दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखिए इस एग्जाम्पल में दो प्रिंट स्टेटमेंट दिए हैं और यहाँ पे देखिए इस प्रिंट स्टेटमेंट में मैंने एंड आर्ग्यूमेंट को डिफाइन कर दिया है एट द रेट से। तो अब ये लाइन प्रिंट होगी, उसके बाद में एट द रेट आएगा और फिर आपके Python प्रोग्रामिंग वाली लाइन आएगी, फिर आपका नेक्स्ट लाइन में नहीं आएगा। देखिए किस तरीके से आएगा आउटपुट, देखिए इस तरीके से आउटपुट आएगा। पहले आएगा हेलो वेलकम, फिर एट द रेट आएगा, फिर आएगा Python प्रोग्रामिंग, क्योंकि यहाँ पे जो एट द रेट है वो as a end argument work कर रहा है, तो यहाँ पे आउटपुट एक ही लाइन में आएगा, अलग अलग लाइन में नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे न्यू लाइन करेक्टर इंसर्ट किया हुआ नहीं है। ओके, तो इसको भी मैं प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ आपको जल्दी से। देखिए यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट हेलो वेलकम, ठीक है, ये लिख दिया। इसके बाद में एक प्रिंट स्टेटमेंट और लिख देता हूँ, Print Python प्रोग्रामिंग। ठीक है, इसको मैं सेव करता हूँ और इसको रन। तो देखिए दोनों स्टेटमेंट का आउटपुट जो है वो अलग अलग लाइन में आ रहा है। ओके, अब मैं लगा देता हूँ यहाँ पे एंड आर्ग्यूमेंट, कॉमा लगाता हूँ और लिखता हूँ एंड इक्वल और मैं देता हूँ एट द रेट. सेव करता हूँ इसको एंड रन करता हूँ इसको।
तो देखिए यहाँ पे हमारा आउटपुट आ गया है, यहाँ पे देखिए एट द रेट डिस्प्ले हो गया है। ओके, तो आई होप आप लोगों को Print function के जितने भी फीचर हमने डिस्कस करे हैं सारे समझ में आ गए होंगे। तो स्टूडेंट अब आपका ये चैप्टर फिनिश हो गया है, जो चैप्टर नंबर सेवन था आपका ये पूरा कंप्लीट हो गया है। जितने भी टॉपिक्स चैप्टर में थे वो सारे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट रह जाए तो आप लोग कमेंट कर देना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर को, जो कि होगा हमारा chapter number eight. So student that's it for this video, thanks for watching.